नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं द्रवों के गुण। पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और गैस। ठोस अवस्था में जो कण होते हैं वे कण एक दूसरे के बहुत अधिक समीप होते हैं और गति नहीं करते। परंतु हम द्रवों की बात करें तो द्रवों में कणों के बीच दूरी अधिक होती है और जब दो कणों के बीच दूरी अधिक होती है तो उनके बीच लगने वाले आकर्षण बलों का मान कम हो जाता है। तो द्रव के कणों के बीच के आकर्षण बल कमजोर होते हैं ठोस की तुलना में। इसी कारण द्रवों में कण गति कर सकते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं। ये कण आपस में टकराते हैं, पात्र की दीवार से भी टकराते हैं। परंतु यदि हम इस द्रव की तुलना गैस से करते हैं तो गैस में कणों के बीच की दूरी बहुत अधिक होती है। गैस में कण एक दूसरे से इतना अधिक दूरी पर होते हैं कि उनके बीच के आकर्षण बल को आप नगण्य मान सकते हो। मतलब आप कह सकते हो कि गैस के कणों के बीच में कोई आकर्षण बल कार्य नहीं करता है। इसी कारण गैस के कण पूर्णतया स्वतंत्र होते हैं, मतलब पूरी तरह से गैस के कण आजाद होते हैं और ये टेढ़ी मेढ़ी उल्टी सीधी गति करते रहते हैं। ये कण भी आपस में टकराते हैं, पात्र की दीवार से टकराते हैं। परंतु द्रवों में कणों के बीच आकर्षण बल इस गैस की तुलना में अधिक होता है, इसलिए कण यहाँ पर गति करते हैं, परंतु ये कण इस द्रव की सतह को छोड़कर बाहर नहीं आते। तो द्रवों में कण गति करते हैं और इसी गति के कारण द्रवों का आकार निश्चित नहीं होता है। मतलब द्रव को जब हम किसी पात्र में भरते हैं तो उस पात्र में द्रव के कण गति करते हुए फैल जाते हैं और द्रव उस पात्र का आकार प्राप्त कर लेता है। तो द्रव का कोई निश्चित आकार नहीं होता, इसे जिस पात्र में भरा जाता है उसी पात्र का आकार ग्रहण कर लेता है। गैसों के कण भी गतिशील है तो गैसों का भी आकार निश्चित नहीं होता है। यदि हम गैस पर बाहर से दाब लगाते हैं तो आप देख सकते हो गैस के अणुओं के बीच में गैप होता है, खाली स्थान होता है, क्योंकि ये कण एक दूसरे से बहुत अधिक दूरी पर होते हैं। जब बाहर से हम दाब लगाते हैं तो ये कण एक दूसरे के पास पास आ जाते हैं और गैस के इन कणों द्वारा घेरा गया स्थान छोटा हो जाता है।
मतलब जब गैस पर हम दाब लगाते हैं तो गैस के द्वारा घेरा गया स्थान घटने से गैस का आयतन भी कम हो जाता है। तो गैसों का आकार और आयतन दोनों ही निश्चित नहीं होते। परंतु द्रव की बात करें तो द्रव में केवल आकार निश्चित नहीं होता है, परंतु द्रवों के आयतन की बात करें तो द्रवों का आयतन निश्चित होता है। गैस की तुलना में द्रवों के कण एक दूसरे के अधिक समीप होते हैं और जब हम द्रव पर दाब लगाते हैं तो ये कण और अधिक समीप नहीं आ पाते, तो द्रवों के आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होता, मतलब द्रवों का आयतन निश्चित होता है। जब गैस पर दाब लगाया जाता है तो गैस के कण पास पास आ जाते हैं। इसे कहा जाता है गैस का सिकुड़ना। इसे आप गैस का संपीड़न भी कह सकते हो। मतलब गैस संपीड़ित होती है, संपीड्य होती है। और द्रवों पर जब हम दाब लगाते हैं तो द्रवों में कण एक दूसरे के पास पास नहीं आते, मतलब द्रव सिकुड़ते नहीं हैं। तो आप कह सकते हो कि द्रव असंपीड्य होते हैं। द्रव के कणों के बीच आकर्षण बलों के कारण द्रवों में विशेष गुण पाए जाते हैं, जैसे श्यानता, पृष्ठ तनाव, वाष्प दाब आदि द्रवों में पाए जाने वाले विशिष्ट गुण हैं। अब हम समझेंगे कि घनत्व क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको घनत्व के बारे में बता देता हूँ एक सिंपल से उदाहरण के द्वारा। मान लेते हैं हमारे पास एक वस्तु है और इस वस्तु का द्रव्यमान है 500 ग्राम और इस वस्तु के द्वारा घेरा गया स्थान, मतलब इस वस्तु का आयतन है 100 सेंटीमीटर क्यूब। तो इसे आप इस प्रकार लिख सकते हो, 100 सेंटीमीटर क्यूब आयतन में इस पदार्थ का द्रव्यमान कितना है, 500 ग्राम। तो इस पदार्थ के 100 सेंटीमीटर क्यूब में से मैं एक छोटा सा आयतन लेता हूँ, 1 सेंटीमीटर क्यूब।
इस एक सेंटीमीटर क्यूब को मान लेते हैं इतना सा आयतन है और इस आयतन में हम चेक करेंगे कि इस पदार्थ का द्रव्यमान कितना है। तो 100 सेंटीमीटर क्यूब में पदार्थ का द्रव्यमान 500 ग्राम है तो एक सेंटीमीटर क्यूब आयतन में इस पदार्थ का द्रव्यमान कितना होगा? तो इसके लिए आपको इस 500 को डिवाइड करना होगा 100 से, तो आपको प्राप्त होगा 5 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब। तो यह जो मान हमें प्राप्त हुआ है यह इस पूरे पदार्थ का घनत्व कहलाएगा। यहाँ एक सेंटीमीटर क्यूब में इस एक को आप कह सकते हो इकाई, तो यह इकाई आयतन है और किसी भी पदार्थ के इकाई आयतन में उपस्थित द्रव्यमान को उस पदार्थ का घनत्व कहा जाता है। तो अब आपको इस तरह से घनत्व ज्ञात करने की आवश्यकता नहीं। यहाँ पर 5 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब घनत्व है, तो इसके स्थान पर मैं लिख देता हूँ घनत्व, और यहाँ पर मैंने ऊपर 500 ग्राम लिखा जो कि इस पदार्थ का द्रव्यमान है, तो ऊपर मैं लिख देता हूँ द्रव्यमान, और नीचे आपने भाग दिया 100 का, 100 सेंटीमीटर क्यूब यहाँ पर इस पदार्थ का आयतन है। तो अब हम ज्ञात कर सकते हैं इस सूत्र से घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा आयतन, और घनत्व को अंग्रेजी में डेंसिटी कहा जाता है, इसे डी से भी दर्शाते हैं। द्रव्यमान को मास कहा जाता है, इसे आप एम से दर्शा सकते हो, और आयतन को वॉल्यूम कहा जाता है, इसे आप वी से दर्शा सकते हो। और जब हम द्रव्यमान ग्राम में लेते हैं, आयतन सेंटीमीटर क्यूब में लेते हैं, तो इस घनत्व का मात्रक हमें प्राप्त होता है ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब। और यदि सेंटीमीटर क्यूब को ग्राम के साथ लिखना चाहते हो तो इसे आप इस बटा वाली लाइन से ऊपर ले जाते हो तो इसकी घात का चिन्ह बदल जाता है और आप लिख सकते हो ग्राम सेंटीमीटर इनवर्स थ्री। और यदि आप द्रव्यमान किलोग्राम में लेते हो और आयतन आप मीटर क्यूब में लेते हो तो आप इसका एस आई मात्रक इस प्रकार लिख सकते हो, किलोग्राम मीटर इनवर्स थ्री। अब हम बात करते हैं द्रवों के घनत्व की। तो मैं आपको बता दूं बता दूं द्रवों का घनत्व गैस की तुलना में अधिक होता है। जिन पदार्थों का घनत्व अधिक होता है वे पदार्थ भारी होते हैं और जिन पदार्थों का घनत्व कम होता है वे पदार्थ हल्के होते हैं। इसका कारण क्या है?
द्रव के अणु एक दूसरे के अधिक समीप होते हैं और यहाँ पर मैं लेता हूँ इकाई आयतन, तो इस इकाई आयतन में कण पास पास होने से कणों की संख्या अधिक हो जाती है, तो इकाई आयतन में द्रव्यमान भी अधिक हो जाता है। द्रवों में कण पास पास होते हैं और यहाँ पर मैं लेता हूँ एक इकाई आयतन, इस आयतन को मान लेते हैं एक सेंटीमीटर क्यूब आयतन। तो आप देख सकते हो द्रवों में कण पास पास होने के कारण इस इकाई आयतन में कणों की संख्या चार है और इतना ही आयतन मैं यहाँ पर लेता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर गैस में कण एक दूसरे से दूर दूर होते हैं, तो उतना ही इकाई आयतन जब मैं यहाँ पर लेता हूँ तो इस आयतन में उपस्थित कणों की संख्या कम हो जाती है। अब आप मुझे बताइए, इस एक सेंटीमीटर क्यूब में कण अधिक है तो यहाँ पर द्रव्यमान अधिक होगा या कम? तो आपका जवाब बिल्कुल सही है, यहाँ पर एक सेंटीमीटर क्यूब में चार कण हैं तो यहाँ पर कणों का द्रव्यमान अधिक होता है। और यहाँ गैसों की बात करें तो गैस अवस्था में आप देख सकते हो इकाई आयतन में उपस्थित कणों की संख्या कम है तो यहाँ द्रव्यमान कम है। इकाई आयतन में उपस्थित द्रव्यमान को ही पदार्थ का घनत्व कहा जाता है और यहाँ द्रव्यमान अधिक है तो द्रवों का घनत्व गैस के घनत्व की तुलना में अधिक होता है और द्रवों से भी अधिक घनत्व ठोस पदार्थों का होता है, क्योंकि ठोस पदार्थों में कण एक दूसरे के अत्यधिक समीप हो। ठोस द्रव और गैस में घनत्व का क्रम इस प्रकार होता है। ठोस का घनत्व द्रव से अधिक होता है और द्रव का घनत्व गैस से अधिक होता है। जल के घनत्व की बात करें तो जल का घनत्व लगभग एक ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है। और जब हम जल को ठंडा करते हैं, मतलब इसे हम आ, कम तापमान पर रखते हैं, तो जल बर्फ में बदल जाता है। और मैं आपको बता दूं, बर्फ ठोस है और हमें पता है ठोस का घनत्व द्रव की तुलना में अधिक होता है, परंतु यहाँ पर आपको बता देता हूँ बर्फ का घनत्व जल से अधिक नहीं होता। तो यह बात आपको याद रखना होगा कि सभी ठोस पदार्थों का घनत्व द्रव से अधिक होता है, परंतु जब हम जल से बर्फ बनाते हैं और बर्फ ठोस होती है, फिर भी इस बर्फ का घनत्व जल से कम होता है।
जब जल को हम बर्फ में परिवर्तित करते हैं तो बर्फ की संरचना में छोटे-छोटे छिद्र बनते हैं। मतलब जल से जब हम बर्फ प्राप्त करते हैं तो बर्फ का आयतन बढ़ जाता है। मतलब जल में कण एक दूसरे के पास-पास होते हैं और जल यहाँ पर एक विचित्र व्यवहार दर्शाता है। जब जल बर्फ में परिवर्तित होता है तो इसके कण एक दूसरे से दूर-दूर चले जाते हैं। मतलब बर्फ का आयतन जल के आयतन की तुलना में अधिक होता है। और जब कण एक दूसरे से दूर दूर चले जाते हैं तो कणों के बीच में छोटे-छोटे खाली स्थान या आप कह सकते हो वायु छिद्र बन जाते हैं। मतलब बर्फ बर्फ की संरचना छिद्रित संरचना होती है, इसमें छोटे-छोटे छिद्र होते हैं। यदि हम जल और बर्फ में एक इकाई आयतन लेते हैं तो कणों के दूर जाने के कारण और इन छिद्रों के कारण इकाई आयतन में बर्फ का द्रव्यमान जल की तुलना में कम हो जाता है, इसीलिए बर्फ का घनत्व कम होता है। घनत्व D बराबर द्रव्यमान बटा आयतन होता है। इकाई आयतन में बर्फ का द्रव्यमान कम हो जाता है, कण दूर चले जाते हैं, तो द्रव्यमान कम होगा तो घनत्व कम होगा। इसके अलावा कण जब दूर चले जाते हैं, मतलब पानी से बर्फ बनती है, तो बर्फ का आयतन बढ़ता है और आयतन के साथ घनत्व का उल्टा संबंध है, तो आयतन बढ़ेगा तो द्रव्यमान घटेगा। तो इस प्रकार बर्फ का घनत्व जल की तुलना में कम हो जाता है और जिन पदार्थों का घनत्व कम होता है वे पदार्थ हल्के होते हैं और जिन पदार्थों का घनत्व ज़्यादा होता है वे पदार्थ भारी होते हैं। मतलब जल भारी है, बर्फ हल्का है, इसी कारण बर्फ जल में डूबता नहीं है, जल की सतह पर बर्फ तैरता है। जब हम जल को गर्म करते हैं तो गर्म करते समय हम जल के अणुओं को ऊष्मा ऊर्जा देते हैं। इस ऊष्मा ऊर्जा के कारण जल के कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है और ये कण तेजी से इधर-उधर गति करते हैं। परंतु सभी कणों की गतिज ऊर्जा समान नहीं होती है। कुछ कणों की गतिज ऊर्जा अधिक होती है, कुछ कणों की गतिज ऊर्जा कम होती है। ऐसे कण जिनकी गतिज ऊर्जा अधिक होती है, मतलब जिनकी गति बहुत अधिक होती है, वे कण द्रव की सतह से बाहर निकल जाते हैं और इस अवस्था को कहा जाता है वाष्प अवस्था।
और गैसों का घनत्व जल की तुलना में कम होता है। मतलब जब हम जल को गर्म करते हैं, उसकी वाष्प बनाते हैं, तो वाष्प का घनत्व जल की तुलना में कम हो जाता है। इस तो यहाँ पर जब हमने जल को गर्म किया, जल के अणुओं को ऊष्मा ऊर्जा दी, तो जल के अणुओं की गतिज ऊर्जा बढ़ गई। यदि हम इस जल को अधिक ताप पर गर्म करते हैं तो जल के अणुओं की गतिज ऊर्जा भी अधिक हो जाती है। इसका मतलब है कि इस जल में जो अणु हैं उन अणुओं की गतिज ऊर्जा परम ताप के समानुपाती होती है। ताप यहाँ पर कैपिटल टी से दर्शाते हैं। इस ऊर्जा को आप काइनेटिक एनर्जी के ई से दर्शा सकते हो। और द्रवों की गतिज ऊर्जा उनके परम ताप के समानुपाती होती है। और यह ताप डिग्री सेल्सियस में नहीं होता, यह ताप केल्विन में होता है। आप डिग्री सेल्सियस तापमान को केल्विन में बदल सकते हो, उसमें आपको केवल 273 जोड़ना है। जब सेल्सियस तापमान में 273 जोड़ते हैं तो हमें जो तापमान प्राप्त होता है वह केल्विन तापमान होता है। तो यह बहुत आसान होता है। जैसे 27 डिग्री सेल्सियस तापमान में यदि आप 273 जोड़ते हो तो 27 डिग्री सेल्सियस तापमान केल्विन में बदल जाएगा और यह केल्विन में होता है 300 केल्विन। आपने देखा होगा जब हम अगरबत्ती जलाते हैं तो उसकी खुशबू पूरे कमरे में फैल जाती है। यह घटना विसरण कहलाती है। विसरण गैसों का अधिक होता है, परंतु द्रव का भी विसरण होता है। जब पदार्थ के अणु अपनी अधिक मात्रा से कम मात्रा की ओर स्वतः चले जाते हैं तो इस प्रक्रिया को विसरण कहा जाता है। मान लेते हैं इस पात्र में यहाँ पर दो द्रव उपस्थित है, यह द्रव ए है और यह द्रव बी है, और इन दोनों द्रवों को हम मिलाते हैं तो आप देख सकते हो इस स्थान पर द्रव ए के अणुओं की सांद्रता अधिक है और ए के अणु यहाँ पर उपस्थित नहीं है। तो द्रव ए के अणु अपनी अधिक सांद्रता वाले स्थान से कम सांद्रता वाले स्थान की ओर जाने लगते हैं और इसी प्रक्रिया को कहा जाता है विसरण, और यह प्रक्रिया स्वतः होती है। इसी प्रकार द्रव बी के अणुओं की सांद्रता यहाँ पर अधिक है और यहाँ पर कम है, तो द्रव बी के अणु अपनी अधिक सांद्रता वाले स्थान से कम सांद्रता वाले स्थान की ओर जाने लगते हैं, तो यहाँ पर द्रव बी का भी विसरण होता है। इस प्रकार दोनों द्रवों का एक दूसरे में विसरण होता है और दोनों द्रव आपस में मिल जाते हैं।
गैसों की तुलना में द्रवों में विसरण की गति धीमी होती है, क्योंकि द्रवों के कण पास-पास होते हैं और जब उसमें दूसरे द्रव के कण प्रवेश करते हैं तो उनके लिए एक तरह से जगह कम होती है, तो द्रवों में विसरण धीमी गति से होता है। जब आप इस द्रव को गर्म करते हो, मतलब इसका ताप बढ़ाते हो, तो आप द्रव के इन कणों को ऊष्मा ऊर्जा देते हो और यह ऊष्मा इन कणों की गतिज ऊर्जा में बदल जाती है और ये कण तेजी से गति करते हैं, तो विसरण की गति भी बढ़ जाती है। मतलब ताप बढ़ाने पर द्रवों में विसरण की गति बढ़ जाती है और दोनों द्रव आपस में तेजी से मिक्स हो जाते हैं।